नमस्कार, रेडियो हिंदुस्तान से मैं वर्षा अग्रवाल आज सोशल मीडिया के टॉपिक पर चर्चा करना चाहूँगी। सोशल मीडिया के प्रेशर में लुक्स को लेकर चिंतित माँ बाप और किशोरावस्था के लड़के लड़कियाँ। लड़कों से ज़्यादा आजकल लड़कियाँ तनाव में हैं। बचपन से किशोर और किशोरावस्था से जवानी तक वे कई मानसिक दबावों से गुजर रही हैं। शायद इतिहास के इस दौर में वे सबसे ज़्यादा तनावग्रस्त हैं। कई शोध से पता चला कि लड़कियों में डिप्रेशन और एंजाइटी बहुत ज़्यादा बढ़ी है। सोशल मीडिया में ये विस्तार से इसकी वजहों से पड़ताल करते हैं कि गैजेट्स ज़्यादा नुकसान पहुँचा रहे हैं। डोरा कहती है कि ये प्रदर्शन, ये दौर प्रदर्शन और प्रतियोगिता का दौर है। हमारे सात से तेरह साल के बच्चे बचपन खो रहे हैं। जब उन्हें दोस्तों के साथ खेलना चाहिए, प्रकृति की गोद में दौड़ लगानी चाहिए, वे करियर बनाने के दबाव में गुजर रहे हैं। इसमें सोशल मीडिया ने और इजाफा किया है। तेरह साल की उम्र से पहले बच्चों को पर्सनल स्मार्टफ़ोन ना दे। क्या होता है कि आजकल हम लोग छोटे छोटे बच्चों को स्मार्टफ़ोन दे देते हैं और ना भी दे माँ बाप तो बच्चे जिद करके ले लेते हैं। तो सोशल मीडिया पर आते ही लड़कियाँ अपने लुक्स को लेकर ज़्यादा फोकस हो जाती हैं, अपने शरीर पर ज़रूरत से ज़्यादा ध्यान देने लगती हैं। किशोर से वयस्क बनने के दौर दिमाग का विस्तार, विकास सबसे संवेदनशील होता है। डोना जैक्सन नकाजवा का मानना है कि लड़कियों के किशोरावस्था से युवावस्था में पहुँचने के दौरान दिमाग का विकास सबसे ज़्यादा संवेदनशील होता है। ऐसा लड़कों के साथ भी होता है। इस दौर, इस दौरान शरीर से निकलने वाले एस्ट्रोजन तनाव पैदा करते हैं। लड़कियों के दिमाग से पहले शरीर युवा हो रहा है। डोना जैक्सन नका, नकाजवा कहती हैं, जब तक दिमाग तैयार नहीं होता, लड़कियाँ युवावस्था तक पहुँच रही हैं। उनका दिमाग ऐसी स्थिति में उस तरह से प्रतिक्रिया कर ही नहीं पाता जैसा कि वो महसूस करती हैं। सन 1800 के आसपास लड़कियों को 16 साल की उम्र में पीरियड्स होते थे, जबकि 1900 में 15 साल से लेकर 12 साल की उम्र में ये आने लगे हैं। तो लड़कियों के व्यवहार पर ध्यान दें। लड़कियों के व्यवहार आजकल चिड़चिड़े हो रहे हैं, उन्हें वो अपना बचपन खोती जा रही है, क्योंकि खासकर आजकल उन्हें अच्छा दिखना, अच्छा संवरना, उनके बालों पर वो ज़्यादा ध्यान देने लगी है और जल्दी से जल्दी अपना करियर बनाने के चक्कर में वो आजकल अपना बचपन भूलती जा रही है। ऐसा ही हो रहा है किशोर युवावस्था के लड़कों के साथ। वो भी जल्द से जल्द कमाने की होड़ में लगे हैं और लड़कियों को इम्प्रेस करने के इम्प्रेस्ड करने के चक्कर में वो आजकल जल्द से जल्द अपना करियर बनाने में जुटे हुए हैं।
इसके अलावा आजकल प्राय माँ बाप के दबाव रहता है माँ बाप का भी दबाव बच्चों पर रहता है कि फला की बेटी ने तो इतनी जल्दी नौकरी मिल गई, उसे नौकरी मिल गई, तुम्हें अभी तक नहीं मिली। या लड़कों से भी अक्सर माओ की शिकायत रहती है कि कुछ अच्छे से करो, पढ़ाई करो, ध्यान दो, कुछ बन जाओ ताकि हम लोग का भी एक टाइम अच्छा है। तो क्या होता है कि ये छोटे छोटे दबाव के कारण आजकल किशोरावस्था के बच्चे बहुत ही तनावग्रस्त हो रहे हैं और अच्छे से अच्छे नंबर, हाई परसेंटेज लाने के चक्कर में भी आजकल दिन दहाड़े बच्चे डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं। तो हमें ऐसे अपने बच्चों को बचाना होगा और चाहे बच्चे जो भी मार्क्स लाए, जो भी अपनी करियर के लिए जो भी राह चुने, बस उनसे हमें ये बताना होगा कि आप लोग खुश रहें, चाहे जो भी होगा, देर सवेर नौकरी भी लग जाएगी और सब काम भी हो जाएँगे। और ख़ास तौर पर हमें बच्चों का ध्यान देना होगा और बच्चों के साथ कुछ।